Hello everyone, welcome to channel. अगर आपने भी क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है और आपका रिजल्ट आ चुका है, लेकिन रिजल्ट में जो भी मार्क्स है या रिजल्ट से अगर आप खुश नहीं हैं तो आप जो कॉपी Rechecking होता है उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। और कॉपी Rechecking के लिए जो लिंक है वो एक्टिव करा जा चुका है। तो अगर आप भी कॉपी Rechecking के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो में पूरी की पूरी जानकारी है उसकी वो दी जाएगी। कितना फ़ी लगेगा, क्या प्रोसेस रहेगा, कब से अप्लाई कर पाएंगे, कितने सब्जेक्ट का आप अप्लाई कर पाएंगे और क्या क्या किन किन बिंदुओं पर, किन किन चीज़ों पर ये कॉपी जो है आपका रीचेक करा जाएगा, इन सारी की सारी जानकारी जो है वो इस वीडियो में आपको दी जाएगी। तो सबसे पहले अगर आप कॉपी Rechecking कराना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले जो JAC की ऑफिशियल वेबसाइट है ये यहाँ पे आपको आना पड़ेगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जैसे ही आएगा तो आपको यहाँ पे जो रिसेंट अनाउंसमेंट्स है वहाँ पे आपको थर्ड जो लाइन है वहाँ पे जो थर्ड नोटिफिकेशन आपको दिख जाएगा, intermediate online application for scrutiny. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप एक नए डैशबोर्ड में चले जाएंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा एडवर्टाइजमेंट नंबर twenty twenty two slash twenty twenty. जब आप इसको क्लिक करेंगे तो आप एक और नए विंडो पे जाएंगे और यहाँ पे आपका नोटिफिकेशन है। तो सबसे पहले बात करें तो कब से आप इसको अप्लाई कर पाएंगे, तो ये जो अप्लाई है वो एक तारीख से अप्लाई स्टार्ट होना, मतलब एक तारीख से जो है एक अगस्त से जो है वो स्टार्ट हो चुका है अप्लाई होना। तो आप ऑलरेडी एक दिन लेट हो चुके हैं। अगर आप आज वीडियो देख रहे हैं तो आप ये ऑलरेडी एक दिन लेट हो चुके हैं। तो एक तारीख से ये अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है। और अगर बात करें कब तक अप्लाई हो सकता है ये, तो ये 31 अगस्त तक, यहाँ 31 अगस्त तक ये अप्लाई आप कर सकते हैं। अगर बात करें जाए मोड की, कौन सा मोड में ये अप्लाई होगा, तो जी हाँ, आपको ऑफलाइन नहीं बल्कि ऑनलाइन मोड में आप कहीं से भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। मोड ऑफ एप्लीकेशन क्या होगा, ऑनलाइन होगा, आप ऑनलाइन इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर बात करी जाए चार्जेस की, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि फाइव हंड्रेड रुपीज़, जी हाँ, आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्जेस पे करने पड़ेंगे इसके लिए, वो भी हर एक पेपर के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे। और आप मैक्सिमम अगर आप चाहें तो तीन कॉपी का, जो भी तीन सब्जेक्ट है उन उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कि अगर आप तीन पेपर का अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपये देने पड़ेंगे हर एक सब्जेक्ट के फाइव हंड्रेड रुपीज़। साथ ही अगर आप कहीं एडमिशन कराना चाह रहे हैं जल्द से जल्द और उसके लिए आपको कॉपी Rechecking कराना है तो आपको जो है हर एक उसके लिए भी प्रावधान है और आपको हर एक सब्जेक्ट का वन थाउजेंड रुपीज़ देना पड़ेगा। साथ ही यहाँ पे बता दें आपको कि किन किन बिंदुओं पर ये जो Rechecking है वो किया जाएगा, तो उसके लिए मेन मेन पॉइंट्स क्या है, तो यहाँ पे आप देखिए लिखा हुआ कि अंदर के पृष्ठों में आवंटित अंक जो है वो अगर मूल्य पृष्ठ पर मुख्य पृष्ठ पर अंकित अंक नहीं है तो उसे मुख्य पृष्ठ पर अंकित करते हुए योग में सुधार किया जाएगा। मतलब कि अगर अंदर में आपका कॉपी का मार्किंग हो चुका है लेकिन ड्यू टू सम रीजंस अगर मेन पेज पे उसका कोई जिक्र नहीं है, वहां पे ऐड नहीं करा गया है, तो इसको Rechecking में देखा जाएगा और इसको ऐड करा जाएगा। सेकंड पॉइंट की बात करी जाए तो अगर कोई प्रश्नोत्तर बिना मूल्यांकन के रह गया है और उसका मूल्यांकन किया जाएगा अगर किसी भी क्वेश्चन का आप आंसर दिए हैं और ड्यू टू सम रीजन अगर उस क्वेश्चन का जो है वो इवालुएशन नहीं करा गया, उस पर मार्क्स बैठाया नहीं गया है, तो उसको लेकर जो है आपको उसके उसमें जो है मार्क्स दिया जाएगा और उसमें मार्क्स आपका फाइनल जो जो भी मेन पेज होता है उसमें आपको मार्क्स ऐड करा जाएगा। थर्ड पॉइंट की बात करिए तो अंकों का योग अगर सही नहीं है तब भी उसमें सुधार किया जाएगा। अगर जो भी मतलब कि सब पेज का जो मार्क्स है वो ऐड कराया जाएगा, अगर उसमें भी कहीं पे गड़बड़ी है, उसमें भी कहीं पे कुछ दिक्कत है तो उसको भी देखा जाएगा। और कहीं पे अगर आपका कम मार्क्स मतलब दिया हुआ है और ऐड करने पे ज़्यादा मार्क्स आ रहा है तो उसमें भी सुधार करा जाएगा। और अगर फोर्थ पॉइंट की बात करी जाए तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि स्क्रूटनी के लिए आवेदन देने वाले को स्पष्ट किया जाता है कि स्क्रूटनी के तहत मूल्यांकित प्रश्नोत्तर का पुनर्मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। मतलब कि आपका जो भी क्वेश्चन है जिसका इसका इवैल्यूएशन हो चुका है, जिस पे मार्क्स बैठ चुका है, मतलब कि अगर कोई क्वेश्चन फाइव मार्क्स का है और आपको वहाँ पे दो ही मार्क्स मिले हैं तो आप ये चैलेंज नहीं कर पाएंगे कि आपको दो मार्क्स ही क्यों मिला है, आपको वहाँ पे थ्री मार्क्स, फोर मार्क्स या फाइव मार्क्स मिलने चाहिए। तो इसका कोई प्रावधान नहीं है। मतलब कि जो कॉपी, जो भी क्वेश्चन चेक हो चुका है उसका फिर से रीचेक नहीं होगा। अगर किसी कारणवश कॉपी जो Rechecking में कोई क्वेश्चन छूट गया है या मार्क्स ऐड करने में छूट गया है तो उसी का सिर्फ कॉपी Rechecking होगा। तो अगर आपको लगता है कि आप आपने जो एग्ज़ाम लिखा है उसमें आपको कम मार्क्स मिला है तो आप बेशक आप इसके लिए जो है अपील कर सकते हैं, मतलब कि आप अपने कॉपी Rechecking के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप कॉपी Rechecking के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इस विंडो पे आना पड़ेगा। यहाँ पे आने के लिए आपको देखिए तीन स्टेप है। पहला है कि न्यू यूज़र, अगर आप न्यू यूज़र हैं तो आपको सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन पे जो है वो क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे क्लिक करके जो भी डिटेल्स मांगा गया है यहाँ पे आप फिल करेंगे। डिटेल्स फिल करने के बाद आप जो है आप उस पर रजिस्टर हो जाएंगे। रजिस्टर होने के बाद जो है आपको यहाँ पे क्लिक करना है रजिस्टर्ड यूजर पे। इस पर क्लिक करके यहाँ पे जो जो डिटेल्स मांगा जाएगा उसको आपको फिल करना है। फिर आपको पेमेंट के लिए बोला जाएगा तो आप पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और आप इसके जो भी प्रोसेस आपको मैंने बताया है इसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं कॉपी Rechecking के लिए। फिर भी यदि आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आती है तो आप कमेंट करें, हम आपका जो भी क्वेरी है उसको रिजॉल्व करने का प्रयास करेंगे।